नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND COACHING CLASSES के यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, 21 अगस्त 2022 को होने वाला JSSC CGL का एग्जाम जो है वो स्थगित कर दिया गया है। एजेंसी की इसमें गड़बड़ी पाई गई है और कहा जा रहा है अब दूसरी एजेंसी यहाँ पे एग्जाम लगी है और इसमें 1.5 से 2 महीना का यहाँ विलंब हो सकता है। तो इस तरह से यहाँ पे ये एग्जाम जो है 2016 में हुआ था और अभी 2022 यहाँ पे चल रहा है, ऑलरेडी 6 साल हो गए हैं। और इस तरह से अगर एग्जाम का जो तिथि है वो एक्सटेंड होता है तो ये विद्यार्थियों के लिए एक मानसिक तनाव से गुजरने की स्थिति होती है। लेकिन फिर भी इस तनाव को आपको मैनेज करना है और अपनी तैयारी को किसी भी हाल में रोकना नहीं है, बल्कि जहां पे तैयारी में कमी रह गया है उस कमी को अब दूर करने का ये समय है। तो इसका यूटिलाइज कीजिए, फालतू की बातों में समय ना गुजारते हुए, क्योंकि एक बार अगर मौका चूक जाएगा तो दोबारा मौका मिलना बहुत मुश्किल होता है। ये आप लोग एग्जाम पता ही है, 6 साल एक्सटेंड हो चुका है। तो अगर और यहाँ पे आप जो भी कमी रह गया है अपने तैयारी में, अगर उसको पूरा नहीं कीजिएगा तो फिर दोबारा मौका मिलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए आप लोगों को पिछले वीडियो में भी समझाया गया था कि आप लोगों को सबसे पहले कोई भी एग्जाम दे रहे हैं तो उससे संबंधित जो question bank है उसको सबसे पहले बनाइए, तभी आप लोगों का मार्क्स जो है वो बेहतर आ पाएगा। क्योंकि बहुत सारे जो प्रश्न हैं वो रिपीटेड होते हैं और जो question bank होते हैं कोई भी परीक्षा के लिए एक तैयारी का सही दिशा प्रदान करता है। तो हम लोग यहाँ पे अब यहाँ पे हम लोगों चूंकि पास 1 से 1.5 महीना का हम लोगों के पास एक्स्ट्रा टाइम मिलता है, तो हम लोग प्रयास किए थे कि देखे थे कि कोई भी सेक्शन है तो सबसे छोटा सेक्शन का हम लोग देखते हैं और उसके बाद हम लोग प्रयास करते हैं उसको जल्द से जल्द कंप्लीट करने की, यानी कि जिसमें इनपुट का टाइम बहुत कम और आउटपुट ज्यादा से ज्यादा मिले। तो यहाँ पे इस तरह का एक सेक्शन हम लोग देखे थे, कंप्यूटर सेक्शन, जिसमें पढ़ना तो अदर सब्जेक्ट के तुलना में कम पड़ता है, लेकिन यहाँ पे आपको आउटपुट ज्यादा मिल सकता है। और हम लोग के question bank में अगर ध्यान दें तो कुल 333 प्रश्न ही हमारे पास है JSSC द्वारा। तो इस तरह से हो सकते हैं और भी हो सकते हैं, लेकिन मेरे पास जो है अभी 333 ऐसे प्रश्न हैं जो कि पिछले JSSC द्वारा आयोजित एग्जाम में पूछे गए। इस तरह से आप लोगों को बताया गया था पिछले वीडियो में कि हर एक सेक्शन में आप question bank अगर देखें तो यहाँ पे एसआई का ही अगर हम यहाँ पे देखें तो इस तरह से यहाँ पे आपका जीएस में 1117, सामान्य विज्ञान में 760, गणित में भी इतने ही 760 और आपका रीजनिंग में भी 760 केवल एसआई के पेपर में। चूंकि आपको पता होगा पीटी में एसआई में 33 सेट वहां पे लिए गए थे और 5 सेट आपका जो है वो मेंस लिया गया था। तो उसका अगर प्रश्न को आप बनाइएगा तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि ग्रेजुएट लेवल में JSSC किस तरह के सवाल पूछते हैं। तो सबसे पहले आप इसको बनाइए, उसके बाद इधर उधर आप कोई सेट बनाइए। आप इसका अगर जवाब नहीं दे पा रहे हैं तो ये बात आपके लिए एक तरह से कहिए कि ये नुकसानदेह हो सकता है। और इसी तरह से अगर JHARKHAND का कहें तो 1190 प्रश्न है और कुल मिला के अगर हम देखें तो इतना में ही लगभग 5000 प्रश्न आपको मिल जाएंगे। तो 4920 प्रश्न हैं या लगभग 5000 प्रश्न हैं। आप पहले इसको सॉल्व कीजिए, उसके बाद जो है आप किसी और प्रश्न की ओर स्विच कीजिएगा। यही आपका जो डायरेक्शन है वो सही डायरेक्शन में आपका पढ़ाई को ले जाएगा। तो आज से हम लोग यहाँ पे जो सीरीज शुरू कर रहे हैं उसमें सबसे पहले हम लोग प्रयास करेंगे कंप्यूटर का जो क्वेश्चन है उसको हम लोग तैयार करेंगे। आपका यहाँ टेस्ट के टाइप से 150-150 क्वेश्चन का हम लोग यहाँ सेट बनाएंगे, जिसमें दो टेस्ट यहाँ पे रहेगा और कुल 300 प्रश्न को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे। पहला टेस्ट में आपका 150 प्रश्न रहेगा, दूसरा टेस्ट में भी 150 प्रश्न रहेगा और कोशिश करेंगे कि एक वीडियो में ज्यादा से ज्यादा प्रश्न को हम लोग ले सके। आप लोगों को बस इतना करना है कि ये जो वीडियो है उसको आप लोग अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि अगर वीडियो में व्यू नहीं आता है तो हम लोगों का भी मोटिवेशन लेवल गिरते जाता है और नया वीडियो अपलोड करने के लिए हम लोग मोटिवेट नहीं होते। इसलिए कोशिश कीजिए कि आप लोगों को जल्दी से जल्दी वीडियो मिले, इसके लिए केवल आपको लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज का सेशन टेस्ट नंबर 1 कंप्यूटर ज्ञान।
आज के कंप्यूटर के इस सेक्शन में JHARKHAND के विभिन्न एग्जामों में आयोजित, जैसे कि JHARKHAND सचिवालय सेवा प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा, JHARKHAND सचिवालय मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा और इसी तरह के स्क्रीन में जो आपको नजर में आ रहे हैं JSSC द्वारा आयोजित विभिन्न परीक्षा हैं और इसमें कंप्यूटर से संबंधित जो भी सवाल पूछे गए हैं उन सवालों को सॉल्व करने का हम लोग प्रयास करेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला है MS word document में अक्षर के नीचे लाल निशान क्या दर्शाता है? तो इसका आंसर स्पेलिंग में त्रुटि, ग्रामर में त्रुटि, एड्रेस ब्लॉक, प्रिंटिंग त्रुटि। तो आंसर क्या होगा? स्पेलिंग में त्रुटि। इसी प्रकार से आपको देखना है कि अगर स्पेलिंग में त्रुटि होता है तो लाल कलर दिखाता है, लेकिन अगर ग्रामर में यानी व्याकरण में अगर यहाँ पे त्रुटि देखने को मिलेगा तो व्याकरण अगर त्रुटि होता है तो हमको यहाँ पे हरा रंग क्या होता है दिखाई देता है। तो इस तरह से ये पहला सवाल हो गया। नेक्स्ट सवाल की ओर चलते हैं हम लोग। वर्ड रैप क्या विशेषता है? आवश्यकता होने पर टेक्स्ट को अगली लाइन में स्वतः भेज देता है, डॉक्यूमेंट के निचले हिस्से में प्रकट होता है, यह आपको टेक्स्ट पर टाइप करने की सुविधा देता है, यह लघु क्षैतिज रेखा है जो डॉक्यूमेंट के अंत को दर्शाती है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, आवश्यकता होने पर टेक्स्ट को अगली लाइन में स्वतः भेज देता है। इसी तरह का एक होता है टेक्स्ट रैप। ये टेक्स्ट रैप में क्या होता है, अगर कोई हम इमेज यहाँ पे डालते हैं तो उसके चारों ओर यहाँ पे लिखा जाता है। तो इस तरह से अगर होता है तो इस तरह से जो होता है उसको टेक्स्ट रैप करते हैं। तो संबंधित आपको टॉपिक को भी देखते चलना है ताकि question bank के साथ साथ एक्स्ट्रा तैयारी आपका होता चले। नेक्स्ट सवाल है, MS Excel में निम्नलिखित में किसके प्रयोग द्वारा डेटा को आरोही और अवरोही में व्यवस्थित किया जा सकता है? जैसे कि कभी आपका टेस्ट दिए होंगे तो टेस्ट में किसी का ज्यादा नंबर आता है तो वो ऊपर दिखता है। तो इस तरह से हम लोग आरोही अवरोही क्रम में अगर किसी को यहाँ पे सजा रहे हैं तो ये जो कहलाता है ये कैसे होता है उसको यहाँ पे आपका पूछा जा रहा है एक्सेल में। टेबल मेन्यू के शॉर्ट कमांड द्वारा, टूल्स मेन्यू के शॉर्ट कमांड द्वारा, डेटा मेन्यू के शॉर्ट कमांड द्वारा, टाइटल मेन्यू के शॉर्ट कमांड द्वारा। तो ये जो होगा डेटा मेन्यू के शॉर्ट कमांड द्वारा इस तरह से होता है।
तो इस तरह से इसका ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उस नेटवर्क का नाम क्या है जो केवल कॉलेज परिसर तक सीमित होता है? पहला है campus area network, wide area network, intranet और एक्स्ट्रा नेट। तो इसका आंसर हो जाएगा कैंपस एरिया नेटवर्क। इसका जो रेडियस रहता है 1 से 5 किलोमीटर तक का यहाँ पे इसका रेडियस आपको देखने को मिल जाएगा। इसी तरह से आपका लोकल एरिया नेटवर्क रहता है, इसका अगर हम लोग देखते हैं तो 1 से 10 किलोमीटर तक का रेंज रहता है। उसी प्रकार से आपका मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क भी आपको देखने को मिलेगा, जिसका जो रेंज होता है 100 किलोमीटर तक होता है। और वाइड एरिया नेटवर्क ये तो पूरा विश्व या महाद्वीप को जोड़ता है, तो इसका नेटवर्क जो है पूरे विश्व में फैला हुआ होता है। वर्ल्ड वाइड वेब जो हम लोग WW बोलते हैं वो इसी से बना हुआ है। तो इस तरह से छोटे छोटे आपके यहाँ पे नेटवर्क के एरिया में इसको बांटा गया है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा A, campus area network. Next हम लोग सवाल की ओर बढ़ते हैं। अपने फोटो को फैक्स करने के लिए आपको क्या जरूरत होगी? Telephone line, printer computer, telephone line, scanner, computer, modem, modem, telephone line, computer, internet connection, printer और मॉडेम। तो इसका सही आंसर होगा टेलीफोन लाइन, फिर स्कैनर से स्कैन करेंगे, कंप्यूटर और मॉडेम। ये अगर चीज रहेगा तो आप किसी को भी फैक्स भेज सकते हैं। उसके बाद अगला सवाल है, स्लाइड शो के लिए निम्नलिखित में कौन सी शॉर्टकट कुंजी है? F5, F3, F9, F8। देखिए आपको किताब में बहुत सारा शॉर्टकट की आपको मिल जाएगा, वो शॉर्टकट की को आप याद कर लीजिए, और अगर आपके पास लैपटॉप है तो उस शॉर्टकट की को आप लैपटॉप में ही बना के देख लीजिए, या मतलब उसमें अप्लाई करके देखिए तो वो ज़्यादा देर तक याद रहेगा। देखिए इसके लिए ये जो आंसर हो जाएगा F5 होगा। F5 को रिफ्रेश करने के लिए भी हम लोग यूज करते हैं, ये कहीं ना कहीं आपको नेक्स्ट सवाल में आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह से ये अगर हम लोग पावर पॉइंट में करते हैं तो स्लाइड शो आपका चलता है, और अगर जनरल में करते हैं तो ये रिफ्रेश करता है। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट पर एक होस्ट दूसरे होस्ट को अपने ब्लैंक के द्वारा खोजता है। पोस्टल पता, इलेक्ट्रॉनिक पता, डोमेन पता या आईपी पता, जिसको आईपी एड्रेस के नाम से हम लोग इसको जानते हैं। देखिए यहाँ पे हम लोग का जैसे कि पहले डाक में आता था पोस्ट ऑफिस के द्वारा, तो वहां पे आपका एक बाकायदा एड्रेस रहता था, घर का एड्रेस। तो उसी तरह से जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होते हैं, जैसे एयरटेल हो गया, जियो हो गया, ISP हो गया, तो हर एक कंप्यूटर यूजर को एक आईपी एड्रेस देता है, और वो एड्रेस जो होता है यूनिक होता है, ताकि किसी भी कंप्यूटर में जो हम लोग डाटा भेज रहे हैं वो किसी और कंप्यूटर पे ना जाए। तो इस तरह से ये इसका आंसर हो जाएगा आईपी एड्रेस। अगला सवाल है, जब किसी HTML पृष्ठ पर कतिपय पाठ पर माउस को रखा जाता है तो यह आकार में परिवर्तित हो जाता है, ऐसे पाठ को क्या कहा जाता है? हाइपरलिंक, Mailing link, protocol link, reciprocal link. तो इसका सही आंसर है हाइपरलिंक। जैसे यहाँ पे आपका रहता है कोई भी लिंक आप देखे भी होंगे पीडीएफ में या कहीं पे भी रहता है, वहां पे आप टच कीजिएगा तो वो जो होता है पर्टिकुलर एक पेज में चला जाता है। तो इस तरह से ये हाइपरलिंक जो होता है उस वेब पेज का लिंक होता है जिसमें क्लिक करने से हम उस वेब पेज पे चले जाते हैं। तो इस तरह से हाइपरलिंक इसका आंसर होगा। उसके बाद यहाँ पे है अगला क्वेश्चन नंबर है आपका कंप्यूटर में है, संख्या पद्धति से यहाँ पे सवाल पूछा गया है, बाइनरी 1 और 4 0 है को ऑक्टल के समतुल्य आपको यहाँ पे कन्वर्ट करना है। तो इसको जल्दी से हम लोग देख लेते हैं कि कैसे करना है। तो सीधा सा मतलब है आपको कुछ करना नहीं है, सबसे पहले इसको दशमलव में आपको चेंज करना है। तो ये बाइनरी है, इसका बेस जो है वो 2 है, इसको सबसे पहले आप क्या कर लीजिए बेस 10 में चेंज कर लिए। बेस 10 में चेंज करने से उसके बाद आप ऑक्टल में चेंज कीजिएगा तो आराम से चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसका फेस वैल्यू लिखते हैं। तो फेस वैल्यू अगर यहाँ पे हम इसका लिखे तो यहाँ पे 0 हो जाएगा, यहाँ पे 1 हो जाएगा, यहाँ पे 2 हो जाएगा, 3 हो जाएगा और 4 हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हम लोग इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, 1 को यहाँ पे 2 से क्या कर, 2 का पावर 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, और बाकी 0 यहाँ पे 2 का पावर 3 से इसी तरह से करेंगे। लेकिन चूंकि ये सारा 0 है तो इसको करने से कोई फायदा नहीं है। आप बस इतना कर लीजिए कि 2 का पावर अगर हम यहाँ 4 करते हैं तो हमको मिलता है आंसर 16। तो 16 यहाँ पे हो जाएगा जिसका बेस हो जाएगा 10। अब ये जो 16 है उसको हमको कन्वर्ट करना है ऑक्टल नंबर में जिसका बेस हो जाए आपका 8। तो यहाँ पे हम लोगों का क्या करना है, जो बेस 10 वाला है वो नंबर को 8 से डिवाइड करना है। देखिए ये सब प्रोसेस जो है आपको पूरा क्लास अगर होता है तो उस समय बताया गया है। यहाँ चूंकि हम लोग क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं तो इसीलिए हम लोग थोड़ा सा जल्दी यहाँ पे इसका बेसिक जो थ्योरी है उस पर हम लोग अभी नहीं जा रहे हैं, केवल हम लोग इसका आंसर को बनाने का प्रयास कर रहे हैं। तो 8 दूनी यहाँ 16 होता है, जो शेष हो गया यहाँ पे 0 हम लोग लिख दिए और इस तरह से यहाँ सजा के लिख देते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा 2 और 0 और इसका बेस जो हो जाएगा वो 8 हो जाएगा। इस तरह से आंसर हो जाएगा 2 और 0। तो इस तरह से ये चेंज हो। अगर आपको संख्या पद्धति में कन्वर्ट करने के लिए दिक्कत हो रहा है तो पहले आपका कोई भी किताब आप जो कंप्यूटर का पढ़ रहे हो उसमें देखिए संख्या पद्धति एक चैप्टर होगा और वहां जाके देखिए कैसे यहाँ पे नंबर को कन्वर्ट किया जाता है। चलिए नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 10, इंटरनेट पर प्रेषित किए गए किसी संदेश की मूल प्राप्ति और अंतर्वस्तु का साक्ष्य निम्नलिखित में किस सुरक्षा सेवा के का सुरक्षा उद्देश्य है? गोपनीयता, अभिगम नियंत्रण, गैर अस्वीकरण, संदेश की सत्यनिष्ठा। तो ये आंसर हो जाएगा गैर अस्वीकीकरण। नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में कौन सा आउटपुट उपकरण है? देखिए इनपुट आउटपुट जो होता है वो बहुत ज्यादा हर सेट में आपको एक दो मिल जाएगा। तो इस तरह से बस आपको ध्यान रखना है जो डाटा है, अगर डाटा को आप जो है यहाँ पे कंप्यूटर में दे रहे हैं, इनपुट कर रहे हैं, तो वो इनपुट डिवाइस हो जाएगा। और डाटा से अगर कोई चीज आपको बाहर मिल रहा है, जो चीज आपको दिख रहा है, तो वो आपको रिजल्ट मिल रहा है, तो वो आउटपुट हो जाएगा। तो देखिए स्कैनर होता है, स्कैन करता है, तो ये इनपुट कर रहा है, जो भी आप स्कैन कर रहे हैं वो डॉक्यूमेंट को जो कीबोर्ड है या वहाँ पे सॉरी मॉनिटर है वहाँ पे आपको ले जा रहा है। उसके बाद कीबोर्ड है तो कीबोर्ड में की जो प्रेस कर रहे हैं वो इंफॉर्मेशन डाटा को इनपुट दे रहा है। माउस से भी डाटा को इनपुट जाता है, लेकिन प्लॉटर जो होता है एक तरह का बड़ा प्रिंटर होता है जिसे फ्लैक्स यहाँ पे छापा जाता है। तो इस तरह से इसका जो आंसर हो जाएगा, प्लॉटर से कोई चीज बाहर निकल रहा है प्रिंटर, तो जैसे कि प्रिंटर में हम लोग प्रिंट करते हैं तो क्या निकलता है, पेज निकलता है। उसी तरह से प्लॉटर से फ्लैक्स निकलता है, इसलिए यहाँ पे इसका जो आंसर हो जाएगा वो प्लॉटर हो जाएगा। और इस तरह से हम लोग का क्वेश्चन नंबर 11 हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 12, निम्नलिखित में कौन सा हाल ही में प्रयोग उच्च घनत्व की ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस है? तो आपको यहाँ पे स्टोरेज डिवाइस में हम लोग देखते हैं हार्ड डिस्क है, जैसे पेन ड्राइव वगैरह सब हम लोग SD card वगैरह यूज करते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे चार ऑप्शन जो दिया गया है, CD रोम, SD DVD, फिर ब्लू रे, उसके बाद CD RW यहाँ पे दिया गया है। तो इसका सही आंसर होगा ब्लू रे। ब्लू रे जो होता है वो आपका 25 से 50 GB तक का स्टोरेज क्षमता यहाँ पे कैपेसिटी रखता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की ओर। निम्नलिखित में कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग इंटरनेट पर प्रशिक्षण और शिक्षा प्रदान करने के लिए तथा उसे ट्रैक करने और उसे प्रबंधन के लिए किया जाता है, जो ऑनलाइन सहयोग और विशेषताएं प्रदान करता है? Learning management system, AICC, shareable content object reference model, distance education council. तो इसका सही आंसर हो जाएगा लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम। ये एक तरह से कहिए कि जो कोई सॉफ्टवेयर चलाता है तो वो मैनेज करता है स्टूडेंट के बीच, और जो एजुकेशन कुछ चैनल चला रहे हैं या कोई ऐप चला रहे हैं तो वो सब में ये मैनेज करने में ये काम करता है लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम। तो इसका आंसर हो जाएगा ई। नेक्स्ट सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 14, इंटरनेट एक्सप्लोरर अपने कंप्यूटर हार्ड डिस्क से प्रदर्शित होने वाले वेब पेज को विंडो फोल्डर में सॉरी ये दो बार रिपीट हो गया है, ब्लैंक स्टोर में करता है। तो यहाँ URL case temporary internet files, URL repository, Internet Explorer. तो इसका सही आंसर हो जाएगा टेम्पोररी इंटरनेट फाइल्स। नेक्स्ट सवाल हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15, यदि आप किसी ब्राउजर का प्रयोग करते हुए मेल देखते हैं तो आपका ब्राउजर क्या है, मतलब आप क्या है, आपका ब्राउजर क्या है उसको पूछ रहा है। सर्वर, क्योंकि सर्वर पर भंडारित किए गए डेटा को देखता है। दूसरा है क्लाइंट, क्योंकि सर्वर से डेटा का अनुरोध करता है। फिर है DBMS, क्योंकि यह आपके डेटा के लिए बैक एंड जांच करता है। फिर है RDBMS, क्योंकि इसे सर्वर से डेटा की अपेक्षा होती है। तो इसका सही आंसर होगा क्लाइंट। जैसे कि हम लोग क्या करते हैं कि कोई भी डाटा हम जहां से भी स्टोर कर रहे हैं तो वहां से हम लोग वो डाटा को क्या करते हैं, एक तरह से अनुरोध करते हैं कि वो डाटा हमको दीजिए। तो इस तरह से हम जो हो जाते हैं वो क्लाइंट हो जाते हैं और जहां से हम डाटा लेते हैं वो सर्वर हो जाता है। तो इस तरह से ये आंसर हो जाएगा आपका क्लाइंट, क्योंकि सर्वर से डेटा का अनुरोध करते हैं, क्योंकि मेल पहले सर्वर में जाता है, सर्वर के बाद फिर यहाँ पे सेंडर के बाद यहाँ पे क्लाइंट के पास आता है। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 16 चलते हैं। पिछले प्रयोक्ता द्वारा डेस्कटॉप आइकॉन को अनुकूल किया गया था, आप डिफॉल्ट छवियों को कैसे सेट करेंगे? प्रणाली को पुनरारंभिक करके डिस्प्ले प्रॉपर्टीज के इफेक्ट्स टैब का चयन करके और डेस्कटॉप आइकन विकल्प के डिफॉल्ट आइकन को चुनें। प्रत्येक आइकन पर दायां क्लिक करें और डिफॉल्ट आइकन विकल्प का चयन करें, आइकन को हटाएं। इस तरह से इसका जो आंसर हो जाएगा वो बी होगा। डिस्प्ले प्रॉपर्टीज के इफेक्ट टैब पर चयन करें और डेस्कटॉप आइकन विकल्प के डिफॉल्ट आइकन को चूज करें, तो जो आपका पहले से सेटअप था वो सेटअप आपका आ जाएगा, जो भी चेंज किया गया था वो पुनः समाप्त हो जाएगा। इस तरह से ये क्वेश्चन नंबर 17 की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। MS Excel में चार्ट बनाने के लिए कौन सा विकल्प सही है? यहाँ पे कोई आपको इस तरह से चार्ट अगर बनाना है तो इसमें क्या करना होगा? Formula charts, data charts, insert menu charts, view और चार्ट्स। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इंसर्ट। आप कोई भी चीज इंसर्ट कर रहे हैं, डाल रहे हैं, तो इसमें यही होगा, इंसर्ट में चार्ट का ऑप्शन आता है, उसमें आप इंसर्ट कीजिए, चार्ट कीजिए और इस तरह से आप डाल सकते हैं। देखिए ये F5 फिर से आया था पावर पॉइंट के संदर्भ में। अब यहाँ पे बोला है विंडो के डेस्कटॉप पर F5 दबाने से क्या होता है, स्क्रीन को रिफ्रेश करता है। इसीलिए कहा गया है कि question bank को बनाइए और उससे रिलेटेड पॉइंट को भी आप वहां पे देखने का प्रयास कीजिए, तो आप कभी भटकिएगा नहीं। तो इस तरह से आपका तैयारी का जो दिशा होगा वो एक सही दिशा की ओर जाएगा। तो चलिए इसका आंसर हो जाएगा स्क्रीन को रिफ्रेश करता है। 19 नंबर क्वेश्चन है, फाइल सिस्टम स्थायी रूप से संग्रहण में रहता है, primary memory, secondary memory, device में या डायरेक्ट मेमोरी में। तो इसका आंसर है सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी में तो जब वर्क होते रहता है, जैसे कि रैम हो गया तो उसमें रहता है। सेकेंडरी मेमोरी जैसे कि हम लोग का हार्ड डिस्क हो गया, वो सेकेंडरी मेमोरी है जिसको हम लोग लैपटॉप बंद भी कर देते हैं या कंप्यूटर बंद भी करते हैं तो भी वहां पे जो भी हम लोग स्टोर करते हैं डाटा वो बाद में भी हमको मिलता है। तो इस तरह से इसका जो होगा सेकेंडरी मेमोरी हो जाएगा। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 20 में चलते हैं। किसने पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर ENIAC को बनाया? ये फैक्चुअल क्वेश्चन है जो कि आपको कोई भी बुक में मिल जाएगा। इसका आंसर होगा प्रेसेप एकर्ट और जॉन मोशडे। उसके बाद है HTTP server के लिए डिफॉल्ट पोर्ट नंबर क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा 80, ऑप्शन बी। फिर है OSI reference model की ट्रांसपोर्ट लेयर निम्नलिखित में से कौन सी सेवा प्रदान करती है? दो होस्ट को तार्किक रूप से जोड़ता है, दो प्रोसेसर को तार्किक रूप से जोड़ता है, दो एप्लीकेशन को तार्किक रूप से जोड़ता है, दो सॉकेट को तार्किक रूप से जोड़ता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दो प्रोसेसर को तार्किक रूप से ये क्या करते हैं, जोड़ते हैं। और चलिए दो प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 है, iOS reference model में कितने नेटवर्क्स लेयर रहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा 7। फिर नए जारी ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज 8 का डिफॉल्ट इंटरनेट ब्राउजर क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा इंटरनेट एक्सप्लोरर 10। अभी आपको बताना है कि अभी विंडो 11 में डिफॉल्ट क्या है, तो माइक्रोसॉफ्ट एज, जिसका अभी हम प्रयोग कर रहे हैं यहाँ पे, ये माइक्रोसॉफ्ट एज ही है। और इस तरह से अब जो आता है विंडो 11 में, तो देखिए कोई चीज अगर अपडेटेड चीज है तो आपको question bank को देख के आपको नया चीज को भी देखना है कि इसका अपडेटेड वर्जन क्या है, क्योंकि ये तो question bank है तो विंडो 8 आप पूछेगा नहीं। अब चूंकि विंडो 11 आ गया तो यहाँ पे विंडो 11 के बारे में आपको जानकारी रखना है कि माइक्रोसॉफ्ट एज जो है वो डिफॉल्ट इंटरनेट ब्राउजर के रूप में अब दिया जा रहा है। लास्ट हम लोग क्वेश्चन आज का देखते हैं, संग्रहित प्रोग्राम स्टोर प्रोग्राम वाले प्रथम कंप्यूटर की संरचना किसके द्वारा की गई थी? ये भी एक फैक्चुअल क्वेश्चन है और इसका आंसर है वान न्यूमैन। तो इस तरह से यहाँ पे आपको question bank को यहाँ पे बताया जा रहा है। ये question bank जो सीरीज है ये तभी हम लोग आगे बढ़ा सकते हैं या ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चन अपलोड कर सकते हैं तब जब आप लोगों का सपोर्ट रहेगा। तो इसे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग इसको लाइक कीजिए ताकि हम लोग नया नया वीडियो इसी तरह का जितने question bank है JSSC में पूछे गए हैं सारे question bank यूट्यूब में अपलोड करने का प्रयास करेंगे। और इससे क्या होगा कि एक सही क्वेश्चन या सही लेवल का क्वेश्चन आपको मिल पाएगा, नहीं तो टेस्ट में क्वेश्चन का क्या लेवल रहता है वो हम लोग को स्पष्ट पता नहीं चलता है। कभी लो लेवल का एक आपका क्वेश्चन पूछ दिया जाता है, कभी बहुत ज़्यादा हाई लेवल का क्वेश्चन पूछ दिया जाता है, जिससे हम लोग का मोटिवेशन लेवल या एक तरह से कहिए कॉन्फिडेंस लूज होने लगता है। तो सबसे पहले आप जो है question bank को बनाइए और question bank बनाने के बाद ही दूसरे किसी भी सेट को बनाने का प्रयास कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट सवाल को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। देखते रहिए JHARKHAND COACHING CLASSES की यूट्यूब चैनल। धन्यवाद।